Start now. Today I tell you the story of a rabbit and tortoise. Okay. आज मैं आपको टू एनिमल्स खरगोश एंड कछुआ की स्टोरी सुनाती हूँ। Okay, this is very interesting story. Are you ready? Okay, so let's start. एक समय की बात है, एक जंगल में एक खरगोश रहता था। एक जंगल में कौन रहता था? खरगोश। यह सारे जंगल में खूब तेज दौड़ता फिरता था। एक बार उसने कछुए से कहा कि तुम कितने धीरे चलते हो। खरगोश ने कछुए से कहा कि तुम कितने धीरे चलते हो, मैं निश्चय ही तुम्हें दौड़ में हरा सकता हूँ। कछुआ बोला, निश्चय ही मैं धीरे चल पाता हूँ, पर तुमसे दौड़ लगाने के लिए तैयार हूँ। दोनों में बहस होने लगी और फिर उन्होंने निश्चय किया कि वे दौड़ लगाएंगे। कछुआ और खरगोश ने तय किया कि वे दोनों लोग रेस लगाएंगे। ओके, नेक्स्ट पेज ओपन करेंगे। दोनों ने दौड़ शुरू की। दोनों ने दौड़ शुरू की। खरगोश कुछ अधिक ही उत्साहित था। उसे अभिमान था कि वह हवा की तरह तेज दौड़ सकता है। खरगोश बहुत खुश था और उसे घमंड था कि वह हवा की तरह तेज दौड़ता है तो वह जरूर जीत जाएगा। आधे रास्ते पर पहुंचकर उसने देखा कि कछुआ बहुत पीछे रह गया है। खरगोश ने पीछे मुड़कर देखा कि कछुआ पीछे रह गया है। उसने सोचा, अभी तो मेरे पास बहुत समय है, क्यों ना ठंडी हवा में एक झपकी ले लूं। खरगोश सोचा कि अभी कछुआ नहीं दिख रहा है, मैं थोड़ी देर के लिए आराम कर लेता हूँ। और यह सोचकर वह सो गया। जीत को ध्यान में रखकर कछुआ एक पल के लिए भी नहीं रुका। कछुआ चलता रहा और वह नहीं रुका, लगातार चलता रहा। धीरे धीरे चलते हुए वह सोते हुए खरगोश को पार कर अंत में विजय स्थल पर पहले पहुंचकर दौड़ जीत गया। कछुआ धीरे धीरे चलते हुए इन पॉइंट पर पहुंच गया और रेस को जीत गया और खरगोश को हरा दिया।
इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें कभी दूसरों को कमजोर नहीं समझना चाहिए और अपना ध्यान हमेशा अपने लक्ष्य पर केंद्रित करना चाहिए। हमें कभी भी आलस अपने काम में नहीं करना चाहिए। जब तक आपका कार्य पूरा नहीं हो जाए तब तक आपको लगातार काम करना चाहिए, क्योंकि slow and steady wins the race. धीमा और निरंतर हमेशा रेस जीतता है। आप हमेशा अपना वर्क निरंतर करेंगे, लगातार करते रहेंगे, ओके, जब तक कि आपका वर्क पूरा ना हो जाए। Okay, thank you, have a nice day.